हाय दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक वॉच करना। कैबिनेट का डोर स्विच ऑन ऑफ कैसा लगता है और प्लस इसका एलईडी स्ट्रिप लास्ट तक वीडियो वॉच करना। ये इसका कैबिनेट डोर स्विच है, इसका दो टर्मिनल रहता है, एक आपका एलईडी स्ट्रिप में जाएगा और एक आपका ड्राइवर में चले जाएगा। अगर आप एलईडी स्ट्रिप का माइनस उठाते हैं तो आपका ये प्लस में चले जाएगा, तो एलईडी स्ट्रिप को कन्वर्ट करके स्विच में से वो प्लस देगा। तो इसका कनेक्शन सिंपल सा है, ज़्यादा ऐसा कोई डिफ़िकल्ट नहीं है। ये आप लोग देख रहे हो, मेरे पास टू कोर का वायर है, एक ब्लैक है एक रेड है। तो ये दोनों टर्मिनल में कनेक्शन करेंगे और कपाट में ऑलरेडी मेरा होल किया हुआ है, उस होल में से पासिंग करेंगे इसको। पासिंग करने के बाद स्विच का दो स्क्रू होता है, वो स्क्रू के थ्रू इसको टाइट करना पड़ेगा। ये देख रहे हो, ये एलईडी स्ट्रिप है। एलईडी स्ट्रिप में भी माइनस प्लस का कनेक्शन होता है। ये मेरा एलईडी स्ट्रिप पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब स्विच को मैं लगाऊंगा, वायर को मैं ऊपर निकालूंगा क्योंकि ड्राइवर ऊपर आएगा, कपाट के अंदर कुछ भी नहीं रहेगा। वायर पासिंग करने के बाद डोर स्विच लगाऊंगा मैं। जब मेरा डोर स्विच कंप्लीट हो जाएगा तो सिंपल से कनेक्शन है, आपको माइनस प्लस देना है। एक आ, स्विच का वायर आपको एलईडी स्ट्रिप में कनेक्ट करना है। अगर आप एलईडी का एलईडी स्ट्रिप का अगर प्लस ले रहे हो तो आपको माइनस ड्राइवर में कनेक्शन करना है और स्विच में से प्लस कनेक्ट होगा। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। मेरा ऑलरेडी स्विच कंप्लीट हो चुका है, ये ऑन ऑफ स्विच है, ये आप लोग देख रहे हो। मैंने ब्लैक वायर स्विच का लिया और एलईडी स्ट्रिप का मैंने रेड वायर लिया, तो रेड मीन्स प्लस वायर हो गया और माइनस वो डायरेक्ट ड्राइवर में कनेक्ट हो जाएगा और जो स्विच का वायर है वो प्लस में कनेक्ट हो जाएगा। तो वेरी सिंपल इजी है, कुछ ऐसा डिफ़िकल्ट नहीं है। आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक भी कर लेना और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। और वीडियो को प्यार भी देना आप लोग। ये देख रहे हो, ये मेरा कनेक्शन हो रहा है, ये डायरेक्ट मेरा यहाँ से जॉइंट मार के ये ड्राइवर में चले जाएगा। आप देख रहे हो, ये माइनस प्लस ऑलरेडी मैंने ड्राइवर में कनेक्ट कर दिया। अब जो मेरा स्विच में से जो वायर आ रहा है, जो मेन सर्किट, वो मैं ऑलरेडी ड्राइवर के सर्किट में दूंगा।
फिर ये एक्टिव हो जाएगा, मतलब ऑन हो जाएगा। आप लोग देख रहे हो ये मेरा ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। स्विच को मैंने पुश करने के बाद ऑलरेडी ये ऑफ हो रहा है। अगर मैं इसको छोड़ दूंगा तो ऑन हो जाएगा। तो ये ON/OFF स्विच है, पुशिंग का है। ऑफ होगा दरवाज़ा तो ऑटोमेटिक ये ऑफ हो जाएगा। दरवाज़ा जब ओपन होगा ऑटोमेटिक ये लाइट ऑन हो जाएगा। तो आप लोग देख रहे हो। आपको ये कनेक्शन कैसा लगा आप लोग बताना कमेंट करके मुझे। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकॉन प्रेस भी कर देना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलते रहे। तो आप लोग देख रहे हो कि कपाट में एलईडी स्ट्रिप स्विच के मदद से ON/OFF कैसा कर सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। और आप वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना। आप लोग को सीखने के लिए मिला होगा कुछ कि कैबिनेट में एलईडी स्ट्रिप और प्लस door switch कैसा लगता है और प्लस उसका कनेक्शन कैसा होता है। और फोर सीलिंग से रिलेटिव वीडियो अगर नहीं देखे हो तो आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से वीडियो को वॉच कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी था। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।